Trivedi का मैंने परिचय आपसे कराई दिया, संघम शरणम गच्छामि दरअसल उन्हीं के लिए था। मैं विजय जी आप ही से शुरू करती हूं। सबसे पहले ये महाराष्ट्र की जो जीत है, इसका सबसे बड़ा फैक्टर कोई है आपकी नजर में? बटेंगे तो कटेंगे चल गया क्या इस दफा? महाराष्ट्र पोलराइज हुआ क्या?
देखिए, एक कारण से तो चुनाव नहीं जीतते, लेकिन एक बड़ा कारण ये है जिसमें एक है तो सेफ है या बटेंगे तो कटेंगे आप कह दें।
हम्म।
दूसरा संघ का आपने जिक्र किया, संघ ने भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और तीसरा एक बड़ा कारण मुझे लगता है कि जो लाडकी बहन योजना है उसने भी इस पूरे चुनाव को एक तरह से बदल दिया।
हम्म।
खासतौर से यदि आप विदर्भ का और मराठवाड़ा का जिक्र करेंगे तो वहां पर ये एक है तो सेफ ऐसे वो जाति का, आरक्षण का, मराठा का जो मुद्दा था उसको उन्होंने आ, काम में लिया है। और उसी का मुद्दे का नतीजा है कि जो 36 महाराष्ट्र की माइनॉरिटी डोमिनेटेड सीट है उसमें से 22 सीटें महायुति ने जीती है।
हाँ। 36 में से 22,
उससे 22, 22 सीटें जीती है। और जो स्ट्राइक रेट है आप देखिए BJP की 90% है, 133, 70% है शिव
एब्सोल्युटली। और यह भी लग रहा है कि अगर 149 से ज्यादा पर BJP लड़ी होती तो शायद अपने दम पर सरकार बना लेती।
अपने दम पर भी बना नहीं, लेकिन उसको ऐसे ये तो कुछ भी कह सकते हैं कि ऐसा होता तो वही वाली बात है कि चाची के मूछे होती तो चाचा कहलाता।
<laughs>
shiv Sena शिंदे ने भी इसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उसका भी योगदान उसमें है। और सत्तावन सीटें उन्होंने जीती, वो भी 70% स्ट्राइक रेट है। हैरानी वाला है जो AjitPawar साहब की भी स्ट्राइक रेट बहुत अच्छी रही, 60% और 41 सीटें उसमें जीत ली। दो चीजें मुझे लग रही है, अब ये तो दुबे साहब बताएंगे या संदीप भी बता सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अब devendra fadnavis जी का मुख्यमंत्री बनने की सबसे ज्यादा संभावना है।
ठीक है।
उसकी बड़ी वजह मेरे को पता नहीं कि पार्टी में क्या चल रहा है, लेकिन वानखेड़े स्टेडियम को बुक किया गया है जहां पर शपथ ग्रहण समारोह होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक बहुत बड़ा कारण है कि भारतीय जनता पार्टी अपने मुख्यमंत्री के लिए ही ये भव्य समारोह का आयोजन कर सकती है। और मुझे लगता है उस दिन वो एनडीए का पावर शो जैसा भी जो अक्सर होता है वो हो। आज वैसे 23 नवंबर है, 23 नवंबर 2019 को सुबह साढ़े छह बजे devendra fadnavis जी ने शपथ ली थी, सुबह सुबह।
भोरे सुबह सुबह अखबार दरवाजे पर नहीं आया था।
हाँ, तो वो 23 नवंबर उस दिन का और आज का एक संयोग वाली बात है ना।
हाँ जी, हाँ हाँ, संयोग भी है। हम्म।
और मुझे लगता है 25 नवंबर को शायद शपथ ग्रहण हो वानखेड़े स्टेडियम में, तो वहां पर वो हो सकता है शिंदे साहब की क्या भूमिका होगी यदि devendra fadnavis साहब मुख्यमंत्री होंगे, तो मुझे नहीं लगता कि शिंदे साहब उस सरकार में होंगे, मतलब उप मुख्यमंत्री के तौर पर।
हाँ, ये बड़ी बात कह रहे हैं आप विजय जी, ये बड़ी बात कह रहे हैं आप।
मतलब मुझे लगता है वैसे दवे साहब जी, AjitPawar साहब उसमें उप मुख्यमंत्री हो सकते हैं।
हाँ, एग्जिट डोर ढूंढेंगे यानी कि EknathShinde, ये कह रहे हैं आप।
नहीं, एग्जिट डोर नहीं ढूंढेंगे, सरकार में खुद कोई पद नहीं लेंगे, एग्जिट डोर नहीं, कोई नाराजगी नहीं होगी, कैबिनेट में नहीं होंगे।
हाँ, अच्छा, ठीक ठीक है, कैबिनेट में नहीं होंगे।
इसको आप अभी साहब झगड़ा कराने में लगे हैं,
हाँ ठीक है, हाँ नहीं <laughs> मैं क्लैरिटी जरूरी है ना, क्लैरिटी जरूरी।
कोई झगड़ा कोई नहीं हो रहा है, क्योंकि आप कहेंगे भाई devendra fadnavis उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं तो EknathShinde क्यों नहीं बन सकते?
हाँ। हम्म।
फर्क है ना, devendra fadnavis जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के अनुशासित सिपाही हैं और EknathShinde साहब shiv sena शिंदे के कमांडर हैं, तो कमांडर पर आदेश नहीं चलता है, सिपाही पर चलता है।
हम्म। हम्म।
कमांडर खुद तय करता है कि उसे क्या करना है, और कमांडर के अभी जो है जनरल कोई बना नहीं है वहां पर, इसलिए मुझे संभावना कम लगती है कि वो उप मुख्यमंत्री बने।
हम्म। हम्म।
बाकी दवे साहब को तो उन्होंने बता ही दिया होगा कि क्या करना है।
नहीं, मैं पहले इसका एनालिसिस कर लूं। मुख्यमंत्री के चेहरे पर तो बहुत सारे लोग अभी एनालिसिस कर रहे हैं विजय जी, लेकिन आपने कहा कि भाई लाड़की बहना योजना, संघ का एक डीप पेनिट्रेशन, और क्या ये लोकसभा के सेटबैक के तुरंत बाद ये एक्स्ट्रा एफर्ट्स और ये बहुत गहरा एनालिसिस शुरू हो गया था, इसी के साथ तैयारी शुरू हो गई थी, और इसीलिए जो जून में और इसीलिए जो जून के आखिर में बजट पेश हुआ था तो छियालीस हजार करोड़ रुपए लाड़की बहना और हर कैबिनेट में 200 फैसले, ये वहीं से शुरू हो गया था उस सेटबैक के बाद।
जी। बिल्कुल बिल्कुल तैयार। ये बड़ा बाउंस बैक है उसमें। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आप कह रहे हैं, क्योंकि ये महाराष्ट्र के चुनाव की जीत नहीं है, ये बाउंस बैक है।
हाँ। हाँ।
महाराष्ट्र के लोकसभा चुनावों में जो हार हुई है महायुति कह लें या एनडीए को, उससे छह महीने में ये बाउंस बैक करना उस जीत को बड़ा बनाता।
हाँ। हाँ।
और इसका मतलब था कि जिस दिन ये हुआ था, जब चार जून को नतीजे आए थे, उसके बाद से ये पूरा का उसी दिन से कह लें शुरू हुआ और RSS भी उसी दिन से एक्टिव हो गया।
उसी दिन से, हाँ। हाँ। हम्म, भाई 9 जून को प्रधानमंत्री जब सामने आए, शपथ ग्रहण हुआ, उस समय मोदी सरकार से कन्वर्ट होकर एनडीए सरकार हो गया, तो महाराष्ट्र ने सबसे बड़ा डेंट दिया, 14 सीटें BJP की घटी महाराष्ट्र में।
जी। मार चौदह घाटी, तो उससे बड़ा नुकसान वहां पर हुआ। और वो अब नहीं कोई कह रहा कि इस भारतीय जनता पार्टी जो है वो RSS से बड़ी पार्टी, बड़ा संगठन है।
हाँ, हम्म, हम्म,
तो बड़ा संगठन अब RSS ही है शायद, मुझे नहीं पता, मैं वैसे ही बोल रहा कि मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। ये भी सोशल मीडिया पर बड़ी तस्वीरें प्रधानमंत्री की और मोहन भागवत की वायरल हो रही है कि सब चंगा सी, ऑल इज वेल नाउ, ये भी ये सोशल मीडिया पर तैर रही है तस्वीरें। जी विजय जी,
तो ऑल इज वेल है। और 2024 के चुनावों के बाद एक कोशिश, पहले एक कोशिश हो रही थी कि भाजपा सरकार को संघ मुक्त किया जाए, इसकी कोशिश चल रही।
हाँ। हाँ।
संघ मुक्त का मतलब संघ के नियंत्रण से मुक्त किया जाए।
हम्म।
लेकिन 2024 के चुनाव नतीजों के बाद संघ का नियंत्रण फिर से भारतीय जनता पार्टी पर हो गया। इसको मैं याद दिलाऊं, 2005 में जब लालकृष्ण आडवाणी जी बड़े नेता थे और वो जिना का प्रकरण हुआ था, और उसके बाद चेन्नई में दिसंबर में, शायद राजकिशोर को भी याद होगा कि दिसंबर में वहां पर नेशनल एग्जीक्यूटिव हुई थी भारतीय जनता पार्टी की, और उसमें लालकृष्ण आडवाणी जी का विदाई भाषण था एक तरह से, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमें RSS के साथ रिलेशनशिप पर रीथिंक करना चाहिए।
हम्म। जी।
तो मैं सोचता हूँ उसके 20 साल बाद फिर उसी एक्सरसाइज पर आए थे, लेकिन अब फिर वो घर को, मतलब घर पर आगे लौट के।
नहीं हो पाया, लौट के बुद्धू घर को आए, लेकिन।